नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम बात करेंगे algo trading के बारे में। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप मोबाइल के थ्रू ऑटो ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो किस तरीके से ऑटो ट्रेडिंग परफॉर्म कर सकते हैं। इसमें किसी भी चार्टिंग software की या किसी भी और अदर software की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी और आपका जो ट्रेड है वो ऑटोमेटिकली ब्राउज़र के थ्रू हो जाएगा। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि जिन लोगों का अकाउंट एलाइस ब्लू के अंदर है वो किस तरीके से algo trading कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वेबसाइट है जहां पर आपको जाना है, जो है W W W dot algo bridge dot in. इस वेबसाइट पे जाने के बाद आपको सबसे ऊपर बटन मिलेगा लॉगिन का। उस बटन को दोस्तों प्रेस करना है और प्रेस करने के बाद एक स्क्रीन इस तरीके से खुल के आएगी जो आपसे लॉगिन आईडी और पासवर्ड मांग रही होगी। हमें सबसे पहले अपना अकाउंट खोलना होगा। जो यूज़र नए हैं, जिन्होंने इस वेबसाइट पे लॉगिन नहीं किया है, वो सबसे पहले आएंगे और अपना अकाउंट खोलेंगे और साइन अप करने के लिए इन्फॉर्मेशन डालेंगे, जो कि नाम आपका सबसे पहले आपको डालना होगा। उसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी डालना होगा, उसके बाद आपका मोबाइल नंबर और एलाइस ब्लू का क्लाइंट आईडी। उसके बाद कोई भी पासवर्ड आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हो, जो पासवर्ड आपको रखना है लॉगिन करने के लिए। और उसके बाद स्टेट सेलेक्ट करके I agree पे क्लिक करके और रजिस्टर पे क्लिक कर देना है। ऐसा करने से आपका अकाउंट खुल जाएगा। आपको एक मेल आएगा और आपको मेल पे कंफर्मेशन करना है। कंफर्मेशन करने के बाद आप इसको लॉगिन कर सकते हैं। तो दोस्तों मेरा पास अकाउंट ऑलरेडी है तो मैं यहाँ पर आपका अकाउंट लॉगिन करूँगा। जैसे ही दोस्तों मैं अपना अकाउंट लॉगिन करूँगा, यहाँ पर इस तरीके की एक डैशबोर्ड की स्क्रीन मुझे दिखाई देगी। इस डैशबोर्ड की स्क्रीन पे हमें दोस्तों क्या दिखता है, वो है कि किस तरीके से स्ट्रेटजीज अवेलेबल हैं, कस्टमाइज़ किस तरीके से स्ट्रेटजीज़ को करना है और किस तरीके से ट्रेड हिस्ट्री को चेक करना है। तो मैं स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ता हूँ। सो सबसे पहले जो आपको डैशबोर्ड दिखाई देगा वो इस तरीके का डैशबोर्ड होगा जिसमें छह अलग-अलग स्ट्रेटजीज दिखाई देंगी आपको। Eagle trading system, Intramax, super trend, money machine, moving average, crossover और जिंगारा। जो भी स्ट्रेटजी आप देखना चाहते हैं, जो भी स्ट्रेटजी आपको पसंद है, उस स्ट्रेटजी को आप यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं। तो करना किस तरीके से है दोस्तों, उसके बारे में मैं आपको एक छोटा सा ब्रीफ डेमो दे देता हूँ। उसमें यहाँ पर हर एक स्ट्रेटजी में आपको कुछ चार बटन मिलते हैं, जिनमें एक परचेज का बटन है, एक सिग्नल का है, एक परफॉर्मेंस और एक हीट मैप है। वन बाय वन जानते हैं दोस्तों कि ये सारी चीज़ें क्या काम करती हैं। सबसे पहले जब हम सिग्नल्स के टैब पे जाएंगे तो सिग्नल का जो टैब है ये हमें बताता है कि अभी के जो रनिंग सिग्नल्स हैं वो कौन-कौन से हैं, कितने पे बाय आया है, कितने पे सेल आया है। ये सारी इन्फॉर्मेशन जो है आपकी यहाँ पर सिग्नल्स पे आपको मिल जाती है। जब आप सिग्नल पे क्लिक करेंगे तो आपको किस तरीके की स्क्रीन दिखाई देगी। इस तरीके की दोस्तों एक आपको स्क्रीन दिखाई देगी जिसमें अभी गोल्ड मिनी का एक सिग्नल चल रहा है, बाय का सिग्नल जो कि इक्यावन हज़ार छः सौ एक पे आया था और अभी गोल्ड मिनी का जो प्राइस है वो इक्यावन हज़ार सात सौ पचपन या सात सौ साठ चल रहा है। प्रॉफिट लॉस जो उसमें चल रहा है वो वन फिफ्टी नाइन पॉइंट्स का है और ट्रेड अभी रनिंग है। इस तरीके से आपको सिग्नल्स की जो ये स्क्रीन है इसमें आपको सिग्नल्स दिखाई देते हैं। उसके बाद एक स्क्रीन है जिसमें टॉप टेन प्रॉफिटेबल सिग्नल्स दिखाई देंगे, कौन-कौन से रहे आज के, और टॉप टेन लॉस के सिग्नल दिखाई देंगे कि कौन-कौन से रहे आपके। तो इस तरीके से दोस्तों सिग्नल्स काम करता है। रनिंग सिग्नल्स को देखने के लिए हम सिग्नल्स के टैब पे जाते हैं। उसके बाद सेकंड टैब है दोस्तों परफॉर्मेंस का। अगर हम परफॉर्मेंस के टैब पे क्लिक करते हैं तो हमें दिखेगा कि किस तरीके से परफॉर्मेंस आ रही है, कौन से सिंबल में टारगेट्स आए हैं, कौन से में स्टॉप लॉस आए हैं, क्या परफॉर्मेंस रिपोर्ट है, वो सब प्रॉपर यहाँ पर मेंशन्ड है। अगर आप किसी पर्टिकुलर सिंबल पे जाना चाहते हैं तो यहाँ पे किसी भी सिंबल पे क्लिक कर सकते हैं, उनकी इन्फॉर्मेशन आपको इस तरीके से टेबल्स के फॉर्मेट में मिल जाएगी। अब दोस्तों लास्ट जो चीज़ है वो है हीट मैप। ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों लोगों के लिए, क्योंकि कई बार लोग पूछते हैं कि कौन से सिंबल में करें, ये कौन सी स्ट्रेटजी कौन से सिंबल में अच्छे काम करती है, कितने टाइम फ्रेम पे अच्छी काम करती है। तो इस तरीके की चीज़ों के लिए हमने यहाँ पर हीट मैप बनाया ताकि आपको आसानी रहे ये चीज़ समझने में कि किस तरीके से कौन सी स्ट्रेटजी आपको किस तरीके का रिजल्ट देती है। तो इसको जानना दोस्तों बहुत ही आसान है। कैसे जानेंगे हम? हम हीट मैप पे क्लिक करेंगे और हीट मैप पे क्लिक करने के बाद दोस्तों हमें इस तरीके का एक हीट मैप दिखाई देगा। अब इस हीट मैप में दोस्तों हमें बताया जा रहा है कि कौन सा सिंबल किस तरीके की परफॉर्मेंस दे रहा है। तो उसको देखने के लिए दोस्तों हम किसी भी सिंबल पे क्लिक कर सकते हैं। जैसे अगर मान लीजिए हम अमर राजा बैटरी या बर्जर पेंट का देखना चाहते हैं या टाटा मोटर का देखना चाहते हैं तो हम उस पर क्लिक करेंगे। टाटा मोटर पे क्लिक करने से हमें बताएगा कि टाटा मोटर में टोटल कितने सिग्नल्स आए हैं। जैसे अभी तक का जो सिग्नल है उसमें बारह सिग्नल्स दिखा रहा है, जिसमें दस प्रॉफिट के थे, दो लॉस के थे और एक्यूरेसी जो है वो एटी थ्री परसेंट और टोटल प्रॉफिट जो है वो नाइनटीन पॉइंट्स का है। किसी में दो पॉइंट का है, किसी में चार पॉइंट का है। जो टारगेट के हिसाब से यहाँ पर प्रॉफिटेबिलिटी और स्टॉप लॉस जो है वो सेट करे हुए हैं। तो उस हिसाब से आप देख सकते हैं किसमें टारगेट थ्री लग रहा है, किसी में टारगेट टू लग रहा है, किसी में टारगेट टू लग रहा है और स्टॉप लॉस हो रहा है। तो इस तरीके से यहाँ पे सब चीज़ों का आपको हीट मैप मिल जाता है, आपको आसानी रहती है चूज़ करने में कि कौन सा सिंबल मेरे लिए प्रॉफिटेबल रहेगा। तो ये तीन चार जो टैब्स थे दोस्तों इसके बारे में मैंने बताया। किसी भी स्ट्रेटजी पे आप जा सकते हैं, जैसे सुपर ट्रेंड की स्ट्रेटजी बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर स्ट्रेटजी है। अगर आप सुपर ट्रेंड की स्ट्रेटजी पे जाना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं सुपर ट्रेंड में कौन से सिग्नल्स रनिंग है। अगर वो देखना चाहते हैं तो सिग्नल्स पे क्लिक करेंगे तो अभी देखिए ये दिख रहा है कि हमें कुछ सिग्नल्स यहाँ पर रनिंग थे जो अभी ना स्टॉप लॉस की तरफ गए ना टारगेट की तरफ गए और मार्केट बंद होगी। तो ये कुछ सिग्नल्स यहाँ पर इस तरीके से भी दिखा रहा है। और यहाँ पर अगर हम अभी जाते हैं और ये देखते हैं हीट मैप को, तो हीट मैप में हमें दिखाएगा कि कौन-कौन से सिग्नल्स में किस तरीके की हमें परफॉर्मेंस या एक्यूरेसी जहाँ पर देखने को मिल रही है। अब ये देख सकते हैं काफ़ी सारे सिग्नल्स में यहाँ पे हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी भी दिखा रहा है, किसी में आपको जो है 88% दिखा रहा है, किसी में 87% दिखा रहा है। जैसे क्रूड ऑयल की बात करें तो क्रूड ऑयल में यहाँ पे हमें दिखा रहा है ये कि 100% एक्यूरेसी आ रही है। अगर हम क्रूड ऑयल पे क्लिक करेंगे तो क्रूड ऑयल पे क्लिक करने से हमें दिखेगा कि आठ सिग्नल हैं टोटल, आठ के आठ प्रॉफिट में गए हैं। किसी में चौदह पॉइंट का प्रॉफिट हुआ, किसी में चवालीस पॉइंट का, किसी में बत्तीस पॉइंट का, तो अलग अलग प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पर हमें दिखाई दे रही है। अब दोस्तों ये तो था कि, कि ये चारों टैब किस चीज़ के हैं, इन इनसे क्या होता है उसके बारे में मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दी। छः की छः स्ट्रेटजीज़ पे आके आप होमवर्क कर सकते हैं, देख सकते हैं किस तरीके से क्या परफॉर्मेंस रह रही है। और अब जानते हैं कि सबसे पहले हमें इसको किस तरीके से स्टार्ट करना है, हमें आगे कैसे बढ़ना है। तो दोस्तों आगे बढ़ने के लिए सबसे पहली चीज़ है वो है ऑथेंटिकेशन। हमें ऑथेंटिकेशन करना पड़ेगा, अपने आप को एक्सेस देना पड़ेगा कि हाँ आइए हमारे अकाउंट में एल्गो से ट्रेडिंग करिए। तो उसके लिए क्या है, सबसे पहले एक यूनिक आईडी आपको वहाँ पे बनानी होगी, कुछ भी आप बना सकते हो जो आपका मन करे, उसके बाद आप उसे अपडेट कर दीजिएगा। यहाँ पे मैंने जैसे सेवन टिक्स लिखा है, आप अपना नाम लिख सकते हैं, अपना मोबाइल नंबर, जो मर्जी आप यूनिक आईडी बना सकते हो। वो आपको MT4 के साथ algo trading करने में काम आती है, इसमें वैसे काम नहीं आती लेकिन आपको बनानी है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक, एक टैब मिलता है गेट एक्सेस टोकन का, इसको क्लिक करने से ये आपको एलिस ब्लू की वेबसाइट पे लेके जाएगा। और एलिस ब्लू की वेबसाइट पे जाने के बाद वहाँ पर आपको अपनी लॉगिन आईडी, पासवर्ड चीज़ें भरनी होंगी। जैसे मैं यहाँ पर अपनी लॉगिन की डिटेल भरता हूँ, उसके बाद यहाँ पर मैं अपने आंसर्स डाल देता हूँ और इसको सबमिट करता हूँ। जब ये करेक्टली हमने आंसर वांसर सब चीज़ें अच्छी तरह डाल दिया हैं तो उसके बाद क्या है, ये रीडायरेक्ट करके हमारी वेबसाइट पे वापस ले आएगा और हम यहाँ पर वैलिडेट पे क्लिक करके चेक कर सकते हैं कि हमारा जो टोकन हमें मिला था वो वैलिड है या नहीं है। तो अभी बता रहा है एक्सेस टोकन वैलिड। ये काम दोस्तों रोज़ करना है, मार्केट खुलने से पहले गेट एक्सेस टोकन ज़रूर ले लेना है, क्योंकि अगर आपने मार्केट खुलने से पहले इसको नहीं लिया तो आपका ट्रेड नहीं होगा। आठ बजे से नौ बजे के बीच का टाइम बहुत अच्छा है, उस बीच में आप इसको एक्सेस टोकन ले सकते हैं ऑथेंटिकेशन के पेज में जाके। ये वेबसाइट आप मोबाइल पे भी खोल सकते हैं, ईजिली खुल जाएगी, मोबाइल फ्रेंडली है तो कोई प्रॉब्लम आपको किसी तरीके की नहीं आएगी। तो ऑथेंटिकेशन करने के बाद दोस्तों हमारा काम शुरू होता है स्ट्रेटजीज़ का, जिसमें हम जाएंगे कस्टमाइज स्ट्रेटजी पे और जो भी स्ट्रेटजी का हमने डेमो लिया वो यहाँ पे सारी स्ट्रेटजीज अवेलेबल हैं। किसी भी स्ट्रेटजी पे कोई भी सिंबल क्रिएट कर सकते हैं। कैसे करना है दोस्तों, जैसे मान लीजिए मैं मूविंग एवरेज क्रॉस ओवर पे या सुपर ट्रेंड पे कोई सिग्नल क्रिएट करना चाहता हूँ तो मैं क्रिएट सिंबल करूँगा। उसके बाद मैं यहाँ पे एक्सचेंज सेलेक्ट करूँगा, उसके बाद मैं यहाँ पे सिंबल सेलेक्ट करूँगा, जैसे मैं क्रूड ऑयल का सिंबल सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद मैं जाऊँगा मंथ कॉन्ट्रैक्ट में, सितंबर मंथ मान लीजिए मुझे करना है, एम आई एस करना है तो एम आई एस करूँगा, यहाँ पे क्वांटिटी डालूंगा, स्टॉप लॉस टारगेट्स को एनेबल करूँगा, और यहाँ पर जो है टार वाइस वर्षा को एनेबल करूँगा। वाइस वर्षा का मतलब दोस्तों ये है कि अगर आपका सिग्नल आया और उसके बाद स्टॉप लॉस टारगेट नहीं गया और रिवर्स सिग्नल आ गया इस बीच में, तो वो डबल क्वांटिटी में ट्रेड करता है, मतलब पुरानी को एक्स स्क्वायर ऑफ कर देता है और नई ले लेता है। अब यहाँ पर टारगेट के ऑप्शन है, जो मर्जी टारगेट में चूज़ कर सकता हूँ। पॉइंट फाइव परसेंट का पहला टारगेट है, लेट सपोज मैं पहला टारगेट ही चूज़ करता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पे सेव पे क्लिक कर देता हूँ। तो जैसे मैं सेव पे क्लिक करूँगा यहाँ पे मेरा एक सिंबल क्रिएट हो गया, स्ट्रेटजी का नाम आ गया सुपर ट्रेंड, एक्सचेंज का नाम आ गया एम सी एक्स और क्रूड ऑयल सितंबर और एम आई एस, ये सब चीज़ें आ गई। उसके बाद मुझे इसको स्टार्ट कर देना है। ठीक है दोस्तों, बस इतना ही काम करना है, इसके अलावा कुछ नहीं करना। जो भी ट्रेड होगा वो आपको ट्रेड हिस्ट्री में दिख जाएगा और आपको पता लग जाएगा। सही में यहाँ पर आपको मिलता है ऑर्डर एंड ट्रेड्स का टैब भी। ऑर्डर एंड ट्रेड्स के टैब का मतलब ये है कि आपको बार-बार अपने ब्रोकर के ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म पे जाने की ज़रूरत नहीं है। आप यहीं पे जाएंगे और यहीं पे आपको दिख जाएंगे आपके कौन-कौन से ऑर्डर लग रहे हैं, क्या हो रहा है। यहाँ पर देखिए ये, ये मेरा जो है ऑर्डर बुक है जिसमें कुछ ऑर्डर रिजेक्टेड रिजेक्टेड दिखा रहा है जो मैंने आज ट्राई किया था। उसके बाद यहाँ पर ट्रेड बुक आ जाती है। ट्रेड बुक में आपको दिखता है कि क्या ट्रेड लगा है आपका। जैसे एक मेरा एक यहाँ पर ट्रेड चल रहा है सिल्वर माइक्रो का बाय का कवर ऑर्डर में, और यहाँ पर आ जाता है नेट पोजीशन का ऑप्शन, जहाँ पर आपको दिखेगा कि आपकी पोजीशन अभी क्या चल रही है। जैसे अभी हमारे यहाँ पे फोर्टी फाइव पॉइंट्स का प्रॉफिट चल रहा है। तो इस तरीके से दोस्तों ट्रेड ब्रोकर के जो प्लेटफॉर्म पे चीज़ें आपको मिलती हैं, ऑर्डर बुक, ट्रेड बुक, वो भी यहाँ पर आप एक्सेस कर सकते हो और आपको आपके ट्रेड्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन यहीं से मिल जाएगी। आपको वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। ALGO trading करना बहुत ही आसान है, मोबाइल के थ्रू आप कर सकते हैं। मोबाइल पे ब्राउज़र पे जाइए और एल्गो ब्रिज डॉट इन लिखिए और आइए वेबसाइट पे रजिस्टर करिए। उसके बाद अपना जो भी मनचाहा सिंबल है उसको सिलेक्ट कर लीजिए, तो आपका जो ट्रेड है वो ऑटोमेटिकली होना शुरू हो जाएगा और आपका ट्रेड जो है वो प्रॉपरली हो जाएगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो लोग नए हैं वो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको आने वाले अगले वीडियोस की जानकारी सबसे पहले मिल पाए। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर और हैप्पी ट्रेडिंग।